CBSE class 10 board exam के प्रिपरेशन में आप कभी भी बच्चों backlog के डर से मत डरो। backlog के डर को बाय बाय कहने का समय आ गया है। backlog आपकी प्रिपरेशन को रोक के रखेगा और आपको टॉपर बनने नहीं देगा। लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी स्ट्रैटेजी बताता हूं जिससे आपका backlog कभी भी क्रिएट नहीं करेगा, और backlog नहीं क्रिएट होगा तो आपकी पढ़ाई स्मूथ वे में चलती रहेगी, टाइम पे सिलेबस कंप्लीट होगा, क्वेश्चन प्रैक्टिस कर पाओगे और कभी भी backlog के वजह से आपके मार्क्स या कभी भी स्ट्रेस में नहीं आओगे, ना मार्क्स कटेंगे, है ना। तो चलिए सबसे पहले ये देख लेते हैं कि backlog होता क्या है, है ना। और जैसे जैसे आप क्लास में आगे बढ़ोगे, क्लास 10th के बाद 11, 12, तो आगे जेईई नीट की तैयारी करोगे या किसी दूसरे कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करोगे, ये backlog वर्ड ना, ये इसका इफेक्ट बढ़ता जाएगा, क्योंकि जितना बड़ा सिलेबस होता है उतना ज्यादा ही backlog क्रिएट होता है। लेकिन ये backlog है क्या, तो इसको सिंपल भाषा में, सिंपल लैंग्वेज में मैं समझाता हूं कि जैसे मान लो कि मैं मैथ्स की बात कर लेता हूं। वैसे मैं मैथ्स का फैकल्टी नहीं हूं, मैं तो साइंस का फैकल्टी हूं, लेकिन मैथ्स के टर्म्स में बात करता हूं, ठीक है। क्योंकि मैथ्स एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसको डेली कनेक्ट होना उससे बहुत जरूरी है, उससे डेली दोस्ती होना बहुत जरूरी है, है ना। कोई ऐसा तो रटने वाला सब्जेक्ट तो है नहीं कि आज नहीं कल रट लिया काम चल जाएगा। डेली थोड़ा थोड़ा पढ़ोगे, रिलेट कर पाओगे, तभी क्वेश्चन सॉल्व होगा। तो आज आपको स्कूल में कुछ पढ़ाया गया, ठीक है, आज आपको स्कूल में मैथ्स का कुछ कंसेप्ट पढ़ाया गया, ठीक है। आज डेट मान लेते हैं एक्स, लेकिन आज का जो स्कूल में मैथ्स का कंसेप्ट पढ़ाया गया उसको घर आके आके आपने समझा नहीं, उसे रिवाइज नहीं किया, उसके कंसेप्ट नहीं समझे, उसके क्वेश्चन नहीं लगाए, तो आपने क्या किया, सीधे अगले दिन, अगले दिन को मैं मान लेता हूं वाई, वाई को एक नया कंसेप्ट समझाया गया और आपने उस नए कंसेप्ट को ध्यान से पढ़ा, लेकिन पिछले कंसेप्ट, जो पिछले दिन का कंसेप्ट है उसको ध्यान से नहीं पढ़ा, ठीक है। और ये बन गया आपका इस दिन एक्स वाले दिन का जो कंसेप्ट है, जो पढ़ाई है, वो आपका बन गया backlog, है ना। तो हमेशा backlog, हमेशा जो backlog होता है वो प्रीवियस होता है, पास्ट का होता है, कभी भी प्रेजेंट या फ्यूचर का backlog नहीं बनता। आप जो प्रेजेंट में पढ़ रहे हो या जो फ्यूचर में पढ़ोगे, backlog उससे क्रिएट नहीं होता। backlog पास्ट में जो आपने नहीं पढ़ा है या जिसको रिवाइज नहीं किया है, ऐसे कंसेप्ट या ऐसी स्टडी या ऐसे चैप्टर्स आपका backlog बन जाते हैं, ठीक है। लेकिन इन backlog से घबराना नहीं है, है ना। backlog को सही टाइम देखकर उसे रिवाइज करना है, उसे रिमूव करना है, यानी backlog को खत्म करना है, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि आपने एक चैप्टर नहीं पढ़ा, वो बन गया आपका backlog, ठीक है। तो आप ये कर सकते हैं कि किसी दिन संडे को टाइम निकाला केवल उस चैप्टर के लिए जो आपका backlog बन गया था, और संडे को उस चैप्टर को पूरा अच्छे से पढ़ा। और अच्छे से पढ़ने का एक सबसे अच्छा तरीका है वन शॉट वीडियो देख लीजिए।
या उस चैप्टर के टॉपिक वाइज, है ना, क्योंकि एक ही चैप्टर में बहुत सारे टॉपिक होते हैं, तो आप उस चैप्टर के टॉपिक वाइज वीडियो थोड़ा फास्ट करके देख लीजिए। और आपको हमारे चैनल पे साइंस में अगर बात करूं तो साइंस के जो भी चैप्टर आपके सिलेबस में है उसका हमने टॉपिक वाइज वीडियो बना रखा है, बहुत सारे सेशन लिया है, वहां से भी आप देख सकते हो और थोड़ा वीडियो फास्ट कर सकते हो टाइम बचाने के लिए, ठीक है। और इस तरीके से जैसे संडे को आपने दो तीन घंटे बैठा, सेल्फ स्टडी की और वो जो backlog वाला चैप्टर था या कंसेप्ट था उसको पूरा पढ़ लिया और पढ़ने के बाद क्वेश्चन भी लगाइए ताकि वो अच्छे से समझ में आ जाए, है ना। इस तरीके से आपने एक सब्जेक्ट का backlog क्लियर कर लिया, फिर दो तीन दिन बाद प्लान कर लीजिए कि किसी दूसरे सब्जेक्ट का जो backlog है उसे क्लियर कर लें, और ऐसे आपका कॉन्फिडेंस भी बढ़ता रहेगा और आपका ये जो backlog है वो भी कम होता जाएगा। साथ ही साथ ये भी ध्यान रखना है कि अगर प्रेजेंट में आज का पढ़ाई, अगर घर आके आज जो स्कूल में पढ़ाया गया, आज जहां भी आप पढ़ रहे हो वहां से घर में आकर अगर आप रिवाइज नहीं करोगे तो ये मान के चलो वो backlog कल के दिन में बनने वाला है। तो प्रेजेंट को backlog ना बनने दो और जो backlog बन चुका है उसे कम करने की कोशिश करो, तभी जाकर आपको कॉन्फिडेंस मिलेगा और ये backlog का डर आपसे दूर हो जाएगा, है ना। और डर को डराने में बड़ा मजा आता है, है ना। और मुझे यकीन है कि मुझसे पढ़े हुए बच्चे, है ना, ये जो डर है backlog का उससे नहीं डरेंगे। शुरुआत में लगेगा डर, लेकिन अगर आप ये स्ट्रैटेजी फॉलो करते हो और इस स्ट्रैटेजी को हर दिन फॉलो करना है, यानी backlog को रिमूव करने के लिए आपको हर दिन कुछ ना कुछ मेहनत करनी है, तो आपका कभी भी ये backlog का डर बड़ा नहीं होगा और एक दिन ये डर खत्म हो जाएगा। जिस दिन ये डर खत्म हो गया आप बन जाओगे सीबीएसई बोर्ड एग्जाम के टॉपर। तो मेरी ये कोशिश थी आपको इस backlog के डर से बाहर निकालने की, backlog क्लियर करने की और backlog से टॉपर बनने का जो रोड मैप है उसके बारे में डिस्कशन करने की। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे अपने दोस्तों तक जरूर शेयर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो पसंद आया तो उसे लाइक जरूर कीजिए। Thank you so much. लेकिन इस backlog को क्लियर करने में हम आपकी एक दूसरे तरीके से मदद कर सकते हैं। आप सोच रहे होगे कि वीडियो अब खत्म होने वाला है, लेकिन वीडियो तो खत्म नहीं, अभी तो वीडियो, असली वीडियो शुरू हुआ है, है ना। ये तो backlog तो बहुत जरूरी थी, लेकिन backlog क्लियर करने में हम आपकी कैसे मदद कर सकते हैं, तो उसके लिए हमने अपने Adda247 ऐप पर दो बैच लॉन्च किए हैं, ठीक है। एक है बैच हमारा पूरे साल भर का बैच उन्नति, ठीक है, जिसमें हम आपको चैप्टर वाइज लाइव क्लासेस ले रहे हैं, जिसको हम हर एनसीईआरटी का चैप्टर हम आपको कंसेप्ट वाइज यानी टॉपिक वाइज आपको पढ़ाएंगे और एनसीईआरटी के सिलेबस को कंप्लीट कराएंगे। तो लाइव क्लासेस हैं, लाइव क्लासेस के बाद डाउट क्लासेस हैं, डाउट क्लासेस के साथ हम आपको क्वेश्चन प्रीवियस ईयर बोर्ड के एग्जाम के क्वेश्चन सॉल्व कराने के लिए एक्सरसाइज भी कराएंगे, ठीक है। साथ ही साथ आपको चैप्टर वाइज वर्कशीट मिलेगी जिसमें है क्वेश्चन और उस वर्कशीट का हम कराएंगे लाइव सोल्यूशन, ठीक है। और सैंपल पेपर भी हम आपको देंगे जिसका हम आपको लाइव सोल्यूशन कराएंगे। इसमें आपको हैंड रिटन नोट्स भी मिलेगा, आपको ई बुक भी मिलेगा, ठीक है। तो ये है Unnati Batch जो पूरे साल भर का बैच है। और एक बैच और है जो है निपुण, ठीक है। निपुण बैच में हम आपको आपकी क्लास 10 सिलेबस का जो वीडियो है वो रिकॉर्डेड फॉर्म में दे, दे रहे हैं। तो ये बहुत बड़ा डिफरेंस है उन्नति और निपुण बैच में कि यहाँ जो सारे टॉपिक के लेक्चर हैं वो रिकॉर्डेड हैं, ठीक है। बाकी यहाँ भी वर्कशीट है, वर्कशीट का लाइव सोल्यूशन है, सैंपल पेपर है, सैंपल पेपर का लाइव सोल्यूशन है और डाउट क्लास है। और जो उन्नति लेगा उसको निपुण बैच का एक्सेस फ्री में मिलेगा, यानी उन्नति लेने वाले को निपुण बैच भी मिलेगा, यानी दो बैच के फायदे। अब बात करते हैं कि उन्नति और निपुण बैच को इनरोल कैसे करें। और हमने निपुण और उन्नति दोनों में मिलने वाले वर्कशीट का हमने एक सैंपल ऑलरेडी अपने यूट्यूब चैनल पे करा रखा है। अगर मैं बात करूं तो मैंने साइंस का जो वर्कशीट है, बायो का एक लाइफ प्रोसेस का और फिजिक्स में लाइट चैप्टर का मैंने वर्कशीट करा रखा है, ताकि आप वर्कशीट को देख लो, उसके क्वेश्चन की क्वालिटी देख लो और तब हमारे बैच में आप इनरोल हो जाओ, है ना। क्योंकि बच्चा एक भरोसा नहीं बनता ना कि पता नहीं वर्कशीट के क्वेश्चन कैसे हैं, वर्कशीट लेना सही है कि नहीं। लेकिन जब आप यूट्यूब पर एक क्लास देख लोगे तो उससे आपको आइडिया लग जाएगा, उसको आप डेमो क्लास की तरह समझ सकते हो, ठीक है। अब बात करें कि अगर आपको उन्नति या निपुण बैच इनरोल करना है तो आपका जो दोनों बैच का लिंक है वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। लिंक पे क्लिक कीजिए, आप रीडायरेक्ट हो जाएंगे Adda247 app पे, वहां कोड अप्लाई कीजिए। फिलहाल जो डिस्काउंट चल रहा है वो C U T thirty eight, thirty eight percent का डिस्काउंट चल रहा है, जिसके कारण ये Unnati Batch आपको अराउंड 1500 और ये Nipun Batch अराउंड 440, 450 का मिल रहा है। अगर ये डिस्काउंट कम हो गया, क्योंकि ऑफर लिमिटेड समय तक है, तो आप ये कोड याद रखिएगा Y915, ठीक है। तब आप ये कोड लगा सकते हैं, तब भी आपको डिस्काउंट मिलेगा, लेकिन वो डिस्काउंट अभी जो डिस्काउंट चल रहा है उससे कम होगा, ठीक है। तो ये कोड लगाने से आपको 17% का डिस्काउंट मिलेगा और अभी जो CUT 38 चल रहा है उससे 38% का डिस्काउंट मिल रहा है आपको, ठीक है। तो फिर आपकी बैच की प्राइस बढ़ जाएगी अगर आपने ये कोड अप्लाई किया तो फिर तब प्राइस कुछ और होगी। तो अभी हम यही चाहते हैं कि backlog की जो दिक्कत है उसको क्लियर करने का सोल्यूशन है Unnati Batch या Nipun Batch, ठीक है। अब दोनों बैच में जो आपको बेस्ट लगता है, जो आपके हिसाब से बेस्ट सूटेबल है, उसे इनरोल कर सकते हैं, ठीक है। तो I think अब आपको कोई परेशानी नहीं आएगी। अब आप इस वीडियो को शेयर कीजिए और इस वीडियो को जो भी मैंने बताया उसे इम्प्लीमेंट कीजिए, है ना। इम्प्लीमेंट करेंगे तभी रिजल्ट मिलेगा, सिर्फ वीडियो देख लेने से आपको रिजल्ट नहीं मिलेगा, ठीक है बच्चों। चलो, thank you so much, tata bye bye, जय हिंद, जय भारत।